हलो स्टुडेंट्स वेलकम बेक तो फिजिक्स क्लास तुडेंट्स आज हम यहां पे बीए से सेकिंड यह थर्ड स्मेंस्टर पीपर वन तो कंप्यूटर प्रोग्रामिंग एंड थर्मो डायनेमिक्स उसका लेक्शन नमर फॉर कर रहे हैं जिसके अंदर हम बाइनरी रिप्र प्रेशन के ऊपर थे टॉपिक ऐओ वाइनरी रिप्रेशन के अंदर वचे हम ने सिंपल हमारे जो इसर की फर्म डेसिम्ल है उनको हमने बाइनरी में कनवर्जन के फॉरम ले और इक्जम्पल देख लिया था और हमने बाइनरी से इसर πα buns Rebecca अभी हमने rules और एक example देख लिया था आज हम जो करने जा रहे हैं वो करने जा रहे हैं अगर हमें fraction की form में दे दिया जाए fraction की form में कोई भी decimal दे दिया जाए उसके अंदर हम कैसे उसको binary में change करेंगे और फिर binary से दुबारा से उस fraction form के ऊपर कैसे आएंगे हमें यह देखना था तो इसके अंदर अब देखिए एक example पहले rules लिख लेजिए ठीक है पहले rules लिख लेजिए rules rules लिखेंगे आप किसके लिए conversion of fractional decimal number to the binary number किसके लिए rules लिख रहे है conversion of fractional decimal number two binary number इसके हमें rules देखने हैं ठीक है तो rules number one आपका इसका क्याने का पहले rules देख लेजिए फिर उसको समझाओंगी जैसे हमने पिच्छी किये थे पहले आप rules देख लेजिए go on multiplication multiplication the given fractional decimal number by base that is 2 until the fractional part is 0 जब तक वो fractional part हमारा 0 ना हो जाए तब तक हम उसको multiply करते रहेंगे जब अपने पास fractional form आएगा write the number before the decimal after each multiplication as carry over third rule आपका the carries over in the forward order gives the binary equivalent of given fraction number तो इसके लिए हम क्या करते हैं बिटा एक example लेके चलते हैं ठीके उससे आपको समझ में आएगा suppose आपको मैंने दिया हुआ है decimal के उसमें fraction में एक number और उसको आपको binary number में करना है तो convert 0.875 जो की decimal में था into binary ठीके इसका मतलब भी क्या होता है कि ये number पूछना चाहरा है जो की base 2 में निकलेगा यानि की binary में निकलेगा ये समझ में आगे आपको ठीके तो इसका मतलब यही होता है अब आपको क्या करना है इसके अंदर देखो आपको जो ये number लिखा हुए ना इसको लिखो 0.875 था इसको आपने 2 से multiply कर दिया ठीक है तो 2 पंजे 10 की 1 2 से 14 और 1 पंदरा की 1 2 अठे 16 17 और 1 यहाँ चला गया इसका मतलब अब आपके पास जो है वो सिर्फ 0.750 है ये हमें नहीं लेना है ठीक है फिर अब आप multiply करते हैं अब 0, 2 पंजे 10 की 1 2 से 14 और 15 की अब एक यहाँ लिख दो ठीक है और अपने पास सिर्फ यह डिजिट है फिर दुबार अस इसको multiply करो 0, 0, 2 पंजे 10 और 1 यहाँ आगया ठीक है अब यहाँ यह जो डिजिट अबिट है यह है most significant डिजिट अबिट और यह है list significant डिजिट अबिट ठीक है आपको जो लिखना है most से list तक का लिखना है यानि कि यह आपके पास कितना हो गया 0.111 यह किसमे आगया आपका binary में convert होके आगया है अब आप यह सोच रहे होगे कि माम यह कब तक करें भाई यह कब तक multiply करते रहें आपको तब तक multiply करना है जब तक यह result इस तरीके से जा तो 0 ना हो जाए या फिर इसका यह repeat करेगा ना तो आप उस recurrence को छोड़ दो के suppose यहाँ पे यह 75 ठीक है फिर यहाँ पे 8 आगया फिर 5555 आगया तो वो जो उपर वाला 5 है आप जस्ट वहाँ तक लेके चलोगे आप जस्ट वहाँ तक लेके चलोगे और वहीं तक ही इसका answer बता क्या होगे क्यों क्योंकि इसका जब मैं इसको convert करके दुबारा decimal में देखूंगी ना तब आप देखना कि वो आगे वाले number बहुत छोटे होते जाएंगे ठीक है जिसकी value फिर दुबारा से वो बहुत कम उसमें आ जाएगी तो उसकी वैसे भी need नहीं है हमें सिर्फ तीन दिजट तक कहीं रिप्लेस करके देखना था तो हम जस्ट इसको इसी तक ही use करेंगे ठीक है हम जस्ट इसको यहीं तक ही use करेंगे अब देखो अब इसका ये तो आपने जस्ट fraction form को binary में convert किया था अब हमें क्या करना है binary से उस fraction form के अंदर लेके आना है उसको binary से उस fraction form में लेके आना है तो अगर लेके आना है तो उसके rules भी लिखने पड़ेंगे तो आप rule लिख लीजे किसके लिख रहे हो पहले तो ये लिखो ठीक है किसके लिख रहे हो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे conversion कर रहे हैं of fractional binary number into decimal number ठीक है तो इसके लिए आप क्या करोगे rules लिखेगा first multiply the bits by 2 raise to power minus n और n की value of 1, 2, 3 होएगी पता ही क्यों होएगी वो इसलिए होएगी क्योंकि decimal से इस साइड की जो digit है वो आप 2 की power 0, 2 की power 1, 2 की power 2 से start कर रहे हो तो इस साइड की digit 2 की power 0 से दुबारा कैसे शुरू करोगे यह होएगी 2 की power minus 1 2 की power minus 2 इस तरीके से start होएगी इसलिए हम यहाँ पे क्या करते है 2 की power minus 1 minus 2 इस से multiply करेंगे तो यहाँ पे यह 1, 2, 3 इसलिए मैंने इसको ऐसे लिखा है समझ में आ गया? ठीके? चलिए और start करना है starting from MSP ठीके? माँ सिगनिफिकेंट बिट से आपको start करना है second step इसकी अंदर है the sum of these products gives the equivalent decimal number ठीके? equivalent decimal number हमें उनका sum से मिल जाएगा उनके product करने के बाद अब example ले लीजे ठीके? example के अंदर suppose मैंने इसके अंदर लिया है आपका 0.101 अब आपके मन में या रहोगा मैं पिच्छे वाला ही ले लो तो पिच्छे वाला ले ले लेते हैं वेरिफाई करने के लिए है ना? तो पिच्छे वाला लिया मैंने कितना आया था? 0.111 आया था मैंने वही ले लिया कि convert करो 0.111 binary को into the decimal base ठीक है? इसका मतब यह होगे ना? पिपर में इस फॉर्म को समझ जा ना? क्या कहना चाहरा है? ठीक है? यहां 2 है तो यह बेस में है binary में है यहां 10 है इसका मतब यह decimal में है तो binary से decimal की चिज़ों को ही solve करना अब लोग ठीक है? यह चिज़ दियान लगना आप देखो इसके अंदर क्या है? 0.111 तो 2 की पावर माइनस 1 माइनस 2 2 की पावर माइनस 3 ठीक है? यह कितना हो गया? आपका 1 इंटू 2 की पावर माइनस 1 प्लस 1 इंटू 2 की पावर माइनस 2 प्लस 1 इंटू 2 की पावर माइनस 3 ठीक है? तो यह कितना हो गया आपका 1 by 2 यानिकी 0.5 प्लस यहां कितना हो गया? 1 by आपका 4 1 by 4 कितना होता है आपका किसी को ध्यान है 1 by 4 0.25 इब देख लो भाई 1 by 4 मेरी ख्याल से तो यही होता है हाँ 0.25 0.25 प्लस में यहां कितना है 1 by 8 तो 1 by 8 कितना हो गया भाई आठे कम 8 और यहां यह 2 और 8 दूनी 16 8 पंजे 40 ठीक है तो यह कितना हो गया 0.125 इनको सब को अड़ कर दो 0.5 0.25 0.125 कितना हो आठे और यह 5 2 7 5 और 3 8 ठीक है तो 0.875 क्या था आपका पीछे यही तो था देखो 0.875 5 10 यानि कि डेसिमल को बाइनरी में कनवर्ट किया था तो यह आना था और अब 111 को इसमें चेंज करना था तो मेरा यही आ गया इसका मतलब 0.111 बाइनरी का रिजल्ट है आपका 0.875 इन डेसिमल फॉर्म क्लियर है अब आपके लिए हॉमवक है नेक्स्ट क्लास के पहले आप अपने कमिंट बाक्स में मुझे कुछ का रिजल्ट दोगे 111.01 बाइनरी को कनवोर्ट करना है डेसिमल में ठीक है एक तो आपके लिए हॉमवक में यह है टॉपिक और एक में पहले जो करने जा रही थी 0.101 बाइनरी को इसको भी डेसिमल में कनवोर्ट करियेगा ठीक है एक आपके लिए हॉमवक है कि 12 12 आपका decimal में है इसका binary result कितना है ठीक है ये तीन questions आपको दे रही हूं एक और भी दे देती हूं इसका भी decimal में दे देती हूं ना एक और तक आपको पता चल जाए तो 12.625 decimal को आपको binary में convert करना है ठीक है इनके answer दीजेगा जो बच्चे कर रहे हैं इनके reply जरूर करिएगा त ठीक है ये पाचो चारो questions फिर में करवाओंगी अगर नहीं आते हैं इनको try please करिएगा और मुझे बताएगा इनके answer भी मैं फिर बता दूंगी आपको ठीक है next lecture में लेकिन जब तक आप मुझे comment box में नहीं बताएंगे next lecture में इसका answer भी नहीं मिलेंगे आप मुझे करवाओ बताओगे कि आपका answer ही आया है उसके बाद ही मैं यह करवाओंगी ठीक है thank you for watching this video आप अपना यहां तक complete करिएगा और हम इसके बाद next topic पे चलेंगे अपने conversion वैसे आपके binary वाला ही important है octal or hexadecimal वाले इतने important नहीं है लेकिन फिर भी मैं उनके एक दो numerical आपको करवा ठीक है जिससे आपको पता चल जाए कि वहां ऐसे होता है ठीक है उसके बाद इसके अंदर algorithm और flow chart के ओपर चलेंगे ठीक है तो यहां तक आप अपना complete कर लेजेगा thank you for watching this video